Hello guys, welcome back again एक न्यू ब्लॉग के साथ मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ कुछ डिफरेंट। तो आज हम गए थे शॉपिंग हॉल, तो शॉपिंग मॉल गए थे, हॉल कह रही हूँ मैं। तो हम शॉपिंग मॉल गए थे, हमारे घर के जस्ट पास है मेगा मार्ट गोविंदपुरी, गोविंदपुरी छोले भटूरे वाला जो मतलब शॉप है। तो ये mega mart, Vishal mega mart Govindpuri में है। तो हम वहाँ गए थे, तो मैंने अपने लिए वाली शर्ट बाय की है जो कि जीन्स के साथ काफ़ी अच्छी लगेगी। और यहाँ से हमने अपने जीजा जी के लिए और अपने हस्बैंड के लिए ड्रेसेस बाय करी, क्योंकि मेरी सिस्टर भी मेरे साथ है, तो उन्होंने भी कुछ जिया जी के लिए लिया और मैंने भी मेरे हस्बैंड के लिए ड्रेस ली है। नेक्स्ट हम गए ऊपर फुटवेयर का कलेक्शन में, यहाँ से हमने कुछ बैलीज बाय करी मैंने और मेरी सिस्टर ने। और ये पीछे मेरी सिस्टर के बच्चे खेल रहे थे। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी अच्छी बैलीज और शूज़ का कलेक्शन था, क्योंकि ऑलमोस्ट विंटर आ ही चुका है, तो शूज़ का कलेक्शन भी बहुत अच्छा था। <coughs> नेक्स्ट ये ऊपर फर्स्ट सेकंड थर्ड फ्लोर पे अलग-अलग शॉपिंग का मतलब सामान है। यहाँ पे कुछ घर का सामान था जो हमने यहाँ से थोड़ा बहुत बाय किया, हैंड वॉश वगैरह। और मैं अपनी सिस्टर को कह रही थी यहाँ से भी कुछ ले ले मम्मी के लिए, जैसे घर का सामान थोड़ा बहुत मम्मी ने बोला था कि यहाँ से अगर कुछ ग्रॉसरीज़ का सामान मिलेगा तो लेते आना। नेक्स्ट ये बच्चे कुछ अपने लिए शूज़ वगैरह देखने लग गए, तो दोनों की ड्रेसेस भी आप देख रहे होंगे एक जैसी है, तो इन्होंने शूज़ भी एक जैसे ही बाय करे, वाइट और ब्लैक कलर के। नेक्स्ट मेरी सिस्टर मेरे लिए और अपने लिए कुछ पर्स देख रही थी, तो अच्छा था, ये ग्रे वाला भी बहुत अच्छा था। और बाद में फिर ये पिंक कलर का भी हमने देखा, तो इसमें से एक एक हमने पर्स बाय किया। फिर मेरी सिस्टर कुछ छोटे पर्स जो मिनी पर्स होते हैं, क्लचेस जैसे पर्स में रखने के लिए, वो देखने लग गई। ये पिंक कलर का भी मैंने देखा था बट इतना ख़ास नहीं लगा, तो हमने दोनों ने एक जैसे बाय किए हैं यहाँ से पर्स। नेक्स्ट फिर हम शॉपिंग ही कर रहे थे, फिर हम थोड़ा सा घर के पास ही जैसे मेगा मार्ट है, तो हम ये पैदल चल के थोड़ा सा पाँच दस मिनट का रास्ता है हमारे घर से, तो हम ये घर जा रहे थे। ये है गाइस नेक्स्ट डे का ब्लॉग, जो हम सुबह Chandni chowk गए थे। Chandni chowk में Sis Ganj Sahib का गुरुद्वारा है हमारा, तो हम ये थोड़ा सा ऑन द वे चलना पड़ता है, जैसे ऑटो वगैरह आपको ड्रॉप कर देता है, तो थोड़ा सा वो देखिए आपको सामने गुरुद्वारा दिख रहा है, तो थोड़ा सा हम चल के गए। यहाँ पे लहंगे वगैरह की बहुत अच्छी शॉप थी और बहुत ब्यूटीफुल कलेक्शन था लहंगों का। तो इतना अगर आप आपकी मैरिज होने वाली है कुछ थोड़े टाइम में, तो आप लहंगों का कलेक्शन यहाँ से बाय कर सकते हैं, बहुत सुंदर लहंगे मिलते हैं। ये गुरुद्वारा जी का मैंने बाहर से थोड़ा सा कैप्चर किया।
ये गुरुद्वारा सीसगंज साहिब है हमारा। तो नेक्स्ट हम अंदर चले गए, हमने मत्था वगैरह टेका और गुरुद्वारे में वीडियो या पिक्चर्स खींचनी अलाउड नहीं है, फिर भी मैंने आप सबके लिए थोड़ा सा अंदर का शूट कर लिया था। ये वाहिगुरु जी का कुछ कीर्तन वगैरह चल रहा था, तो ये मैंने अंदर का थोड़ा सा व्यू वगैरह ले लिया है। शीशगंज साहिब जी का गुरुद्वारा बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा है। फिर हमने लंगर वगैरह खाया, यहाँ पे भी हम काफ़ी देर बैठे थे। फिर हमने लंगर वगैरह खाया, फिर हम थोड़ा सा आ, हमने सेवा करी, मैंने मेरी सिस्टर ने, हमने जोड़ा घर में आधा पौना घंटा जोड़ा घर में सेवा करी। चलिए गाइज़ पूरा ब्लॉग आप इंजॉय कीजिए, मैं आपको आगे मिलती हूँ।
गुरजीत जरा फोन नीचे रख। कितना बच्चा गुरु वाला करो फोन नीचे रख।
यहाँ ये वाला एंट्री का गेट है, तो मैं वही सब दिखा रही थी। यहाँ पे लंगर हॉल था, तो सब्जियाँ वगैरह रखी हुई थी। ये बच्चे हैं दोनों मेरे साथ ही ब्लॉग्स शूट करवा रहे थे थोड़ा सा कि मासी चलो थोड़ा बाहर का शूटिंग कर लेते हैं। ये मेरी मासी जी भी गुरुद्वारे में आ गई थी, क्योंकि आज हमारे गुरु का दिन भी था, तो मासी जी भी आ गए थे। फिर नेक्स्ट हमने थोड़े बहुत बाहर की, बाहर से थोड़ी बहुत शॉपिंग करी यहीं से, आ, मतलब कि यहीं से Chandni chowk से थोड़ी बहुत हमने शॉपिंग वगैरह करी। फिर हम नेक्स्ट हम घर आ गए थे। तो यहाँ पे मैं मम्मी को कुछ बातें बताती जा रही हूँ, मुझे खुद को भी याद नहीं है मैं क्या कह रही हूँ। या तो मैं I think गुरुद्वारे के जस्ट सामने लाल किला है, शायद मैं मम्मी को अपनी वही दिखा रही हूँ। गाइज़ और नए नए ब्लॉग देखने के लिए मेरे चैनल से।